वेल्किम जेहन डिफेंस अप्लिकेशन अभी लाप्टॉप पे मैं रिव्यू कर रही थी तो एक UPSC द्वारा अप्लोड़ेट पीडेफ मुझे दिखाई दिया जहां पे लिखा था यानि कि NDA 2022 में कुछ बच्चों ने ऐसा एप्लाई किया है जिनकी अप्लिकेशन को रिजेक्ट कर दिया गया है और यह कोई एक या दो बच्चे नहीं है टोटल 185 स्टूडेंस है तो डियर आस्पिरेंट्स में आप 185 स्टूडेंस को भी अड्रेस कर रही हूं और उन सभी को एड्रेस कर रही हूं जो फ्यूचर में भी अप्लिकेशन फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं बच्चे आपको यह मौका यूपीएसी वर्ष पे दो बार देती और हर एक ऑपरचुनिटी आपके लिए गोल्डन ऑपरचुनिटी होती है किसी का तो यह अटेम्ट पहल प्लिकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है तो आज इस बहुत इंपॉर्टन टॉपिक को में एड्रेस करूंगे और गाइड करना चाहते हूं कि किन बातों का ध्यान जरूर रखे और अगर आपका नाम इस 185 की लिस्ट में है तो आपको करना क्या है यह रास्परिंस यू आपको करना क्या है कि इस रिजेक्शन ऑफ अप्लिकेशन के अगेंस्ट आप इस समें एक अपील रेस कर सकते हो लेकिन उसकी लास्ट है 2nd of July 2022 और मैं आपको बताना चाहती हूं आपको basically उसमें documentary evidence भेजना होगा by speed post ठीक है या फिर आप खुद भी ले जा सकते हो किसको भे New Delhi 11069 ठीक है अगेंस्ट जो अपील आप इसके भेज रहे हो rejection of your application यह आपको दो जुलाई तक भिजवा देनी है या खुद आप समयम जारके दे सकते हो ठीक है विकर्स तभी genuinely आपके जो issues है यह resolve वो पाएंगे Apart from bank मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि यदि आपने deposit किया है fees through like for example cash mode में through SBI ठीक है या फिर किसी भी designated bank से तो आपको bank का plane slip in original produce करना पड़ेगा ठीक है इसके अलावा मैं आपको बता दो यदि debit card या credit card या through internet banking आपने कहीं भी यह चीज़ को this fees को फिल किया है तो आपको statement of bank account लेकर देना पड़ेगा या फिर card statement आपको लगाना पड़ेगा अब अच्छे देख सकते हैं आप छोटी छोटी लापरवायों की वजह से अब आपको finally यह सारे actions दुबारा लेने पड़ते हैं तो जबी भी आप application form फिल करते हैं हमेशा से ध्यान रखेगा आपको जैसे यह सारे चीज़ें आपको help करती है future में तो बच्चो इस जानकारी से आपको भी पता चल गया और अगली बार से अवेर भी हो गए होंगे कि कैसे आपको application form फिल करते समय payment का part जो है बहुत ही ज्यादा साबधानी से करना है अगर आप इसमें सक्षम नहीं होते हैं अपने parents क help ले अपने brother sister जो भी आपके बड़े हैं उनकी help ले because यह चांस आपको बार बार नहीं मिलता है to apply for the National Defense Academy examination और अब मैं बात करना चाहती हूं यदि आप NDA exam के तैयारी कर रहे हैं और एक अच्छा guidance सी करना चाहते हैं जहां पे आपको मिले A to Z assistance right from your classes to your free mock test to your study material to your doubt clearing sessions to your 21 days of SSB program to your GTO ground, physical fitness training, hospital messing facility, access of even Centurion Defense Academy student app तो मैं आपको बताना चाहती हूं Centurion Defense Academy ने new batches for NDA 2 2022 target preparation लांच कर दी हैं इन batches का नाम है Marcos batch, Ghatak batch, Cobra batch, Garun batch आप इन में से किसी भी batch अपनी सुविदा अनुसार enrollment ले सकते हो और हमारे offline मों online courses का जायजा ले सकते हैं हिंदी और English किसी भी माद्यम से आज ही संपल कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए 97959-77776 पर और अपनी seat को book करा सकते हैं limited seats है छेका उट पास, thank you asपर इसे जहीं